हर सहयत्मत बैक्ती, कमजोरी और बिमारियों को दूर करने के लिए बदाम और मास खाने की सला देते हैं लेकिन मुफली को अगर सही तरीके से खाय जाए तो ये मास से भी कई गुना ज्यादा फाइदे पहुचाती है क्योंकि जहां मास से 10% प्रोटीन पायाते है, मुफली में 25% प्रोटीन पायाते है और वो ही इसमें पायाने वाले नूट्रियंट्स कई ज्यादा फाइदे देते हैं लेकिन फ्रेंट्स आपको मूफली को 7 cup करना है और मूफली कैसी होनी चाहिए और किस समय लेना है आए जानते हैं इससे बनाने के लिए सबसे पहले एक मुठी के बराबार मूफली को खाली कटोडी में डाल लिजिए और इसके बाद हम इससे पानी में भीगवेंगे पानी आपको उतना मिलाना है जितना मूफली अच्छे से भीग जाए कमजोर सरीर और ठकान के लिए भीगी हुई मूफली किसी बरदान से कम नहीं है क्योंकि 100 ग्राम मूफली में 570 कलोरी और 26 ग्राम प्रोटीन पायाते है और साथी साथ इसमें पाया जाने वाले फैट और दूसरे निूट्रियेंट्स सरीर में मास पैसिया निर्मान करने के लिए बहुत फायदेमन्थ है साथी साथ फ्रेंट्स रात को भीगी हुई मूफली खाने से पेट से जुड़ी हुई हर तरह के बिमारी दूर होती है भूक ना लगने जैसी समस्ताय दूर होती है अगर आप चम-चमाती तचा और जुरियों से बचना चाते है तो आपको भीगी हुई मूफली का सेवन जरूर करना चाहिए क्योंकि इससे पाये जाने वाले ओमेगा 6 फैटी असीड हमारे तचा को चमकदार और कोसियाओ को सुस राखने के लिए बहुत फायदमन्द है जिससे हमारे स्किन तो चमकती है और कोसियाओ सस्थ होने से धिरे-धिरे हमारी जुरिया भी गायब होने लगती है दोसो भीग हुई मूफाली हमारे कोलिस्टेरल को कंट्रोल करता है एक सौद के ओनसारी ये पता चला है कि आगर आप हपते में सिफ 4-5 दिन भीग हुई मूफाली खाते है तो आपका दिल से जुड़ी हुई सारी बिमारिया खतम हो जाएगी और साथी साथ इसमें पायजने वाले केलसियम और बिटेमिन D हड्डियों को मजबूत करती है अगर आपके घर में कोई छोटा वच्चा है और दूद पीने से मना करता है तो उसे आप भीग हुई मूफाली खिला सकते है प्रेगनेट महिला और डायविटीस की रोगियों के लिए मूफाली बहुत ही फायदे मन्द है तो अभी मैं आपको बताऊंगा मूफाली कौन सी लेनी है और कैसे सेवन करना है ताकि बदाम से भी ज्यादा फायदे मिले बजार में आपको हर तरह की मूफाली मिलेगा लेकिन यहाँ पर आपको कच्ची मूफाली का सेवन करना है आपको लाल छिलके वाली कच्ची मूफाली लेकर आनी है एक कटूरी का अंदर भीगोकर रख देना है इसे रात भर भीगोकर रख देना है सुबह उठके आपको इसे खालेना है आपको मुठी के बरबर मुफली को रात में पानी में भिगो कर रखना है और सुबह उठके खालेना है आपको इसका इस्तेमाल रोजाना करना है खाली पेट आप इसे खाए और फिर देखिए इसका बहुत सारे फायदे मिलेगा और कुछ दिन लगातार खाने से आपको बदाम से भी ज्यादा फायदे मिलेगा आज की जानकरी फ्रेंट्स यहीं तक थी तो फ्रेंट्स आज की वीडियो अगर अच्छी लेगी तो इसे लाइक करें ताकि आपके पास हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए ऐसे वीडियो के साथ दुबारा मिलेंगे तब तक के लिए हेल्दी रहे, खुस रहे, टेक केर फ्रेंट्स